आपन किजिए टैली ओपन किजिए तैली को कैसे ओपन करना है बताजी यहां पर टैली ही डबल प्लिक किजिए इसके आपको किस मोड में काम करना है एजुकेशनल मोड में चोकी जोकी डिट नहीं चेंज हुगा ठीक है यह कमपनी पहले सबनी हुए है किस नाम से बनी हुए है मॉड़निंग स्टो ठीक है लेकिन हमको नाम चेंज करना है या फिर इस सपोस्टीजिकी की कमपनी में कुछ परिवर्तन करना है तो कमपनी बनाना है तो बनाने के लिए क्या करेंगे कंपनी कैसे बने तो कैसे क्रिएट करेंगे कैसे हटाएंगे बताइए आल प्लस डी से डिलीट नहीं होता है आपको F3 प्रेस करना है F3 यह वोर्ट से F3 बटन प्रेस कीजिए यह आगे क्रिएट कमपनी उपर दिखाई दे रहा है क्रिएट कमपनी पर जाएए एंटर कीजिए आगया ठीक है अब इसमें आप कमपनी का नाम डाले यह आपका by default path है यह जो path दिख रहा है यह आपका by default path है ठीक है और इसी में जाके आपके file-save होंगी टेली बली अब दीजिए कमपनी का नाम होगा रहा है और दीजिए यह फाइनेंसियल यह कब से स्टार्ट होता है हाँ एक अप्रेल से और बुक काम कब से शुरू होता है बुक्स बिगिनिंग प्रॉम जितने तरिक आपका काम शुरू हो रहा हूँ वो डेट आप यहाँ पर डाल सकते हैं ठीक है अपर किजिए लास्त तक टैले में एक्सट एंटर एंटर करना रहता है तभी एक्सेप्ट होता है करियं एंटर हो गया कमपणी बन गई अब यहां पर क्या करना है यहां पर हमको कोई भी टेक्सेशन वाला कॉलम नहीं चालू करना है तो कंट्रोले डिरेक्ट कर देंगे कर देखें कंपनी बन जाती है या नहीं इस तरह से कंपनी बनती है लेकिन हमको चेंजेज करना है मार्निंग इसको करने के लिए फिर एक प्रेस करेंगे यहां पर जा सकते हैं आप अभी आप एक प्रेस कर दीजिए आप करीए अब इसमें दिया हूआ है Alter Company ठीक है तो Alter Company पर चले जाए Alter यानि Changes Perform करने है तो आपको Alter पर जाना है अब कौन से Company में Morning Store वाले में Morning Store का नाम चेंज करना है तो M प्रेस करेंगे न आपने क्या प्रेस कर दिया यहाँ पर हटाईए उसको बैक स्पेस की से ऐसे कीजिए यह यह दबाईये की यहां गया Morning Store आप यहां से Morning Store पर चले जाएए और Enter कर दीजिए सीज़े तो आगया Morning Store पर अब इसका नाम चेंज करना है कुछ भी चेंज करना है यहां से कुछ अब इसको कंट्रोले कर देंगे तो पूरा सेव हो जाएगा अब इसको वापिस से देखना है तो फिर वापिस अंकूर अब देखिए वहां Morning Store नहीं अंकूर इस्टोर नजर आ रहा है चेंजिस समझ में है कैसे हो रहा है ठीक है न अब यही काम आपको करना है करके देखने है आज का यही काम है ठीक है सिस्टम ओन कीज़ए है